तो कहानी के शुरू में हमें बताया जाता है कि रेज नाम का वाइरस पूरी शहर में फैल गया है जिस वज़ा से लोग जॉंबिस में बदल रहे हैं और एक दूसरी को मार कर खा रही थी फिर हमें चूटा सा घर दिखाया जाता है जिसमें छे लोग थी जो जॉंबिस के वाइरस से बचे हुए थे उन लोगों में एक आदमी डॉन जिसके साथ उसकी वाइफ एलिस एक बढ़ा कपल और दो लोग और थे एलिस उस घर में बचे हुए सौमान से कुछ खाना बना रही थी डॉन बाइर के हालाद देकर बहुत परिशान था क्योंकि उसने अपने बच्चों को स्कूल ट्रिप पर फ्रांस पेजा हुआ था दरासली वाइरस इसी शहर ब्रिटन में फैला हुआ था यही वज़ा थी कि डॉन के बच्चे इस फाइरस से मेर्फूस थे यहाँ पर सब लोग खाने के टेबल पर बैटे हुए थी उनके घर में बिलकुल अंधेरा था सबी लोग आपस में ना ही बात करते हैं और ना ही किसी किसम का शोर था तब ही उनका कोई दर्वाजा जोर जोर से खट-कटाने लगता है कहता है मुझे प्लीज अंदर आने दो दर्वाजा खूल दो मुझे बचाएं दरासली आवास दस साल के छोटे बच्चे की थी बच्चे की आवास उनकर एलिस कहती है कि प्लीज हमें दर्वाजा खूलना चाहिए हम उस बच्चे को अंदर आने देते हैं जब ये दर्वाजा खूलते हैं तो हम देखते हैं बाहर दुबहर थी इन्होंने बस अपने घर में ही अंदेरा किया हुआ था ताकि कोई जोंबी इन्हें देखना पाए ये उस बच्चे को अब अंदर कर लेते हैं और खाने के लिए कुछ देते हैं पूशताज करने पर बच्चा बताता है कि मेरे मॉम डैज जॉंबी बन गए और मेरे पीछे पड़े हुए हैं वो मुझे खाने आ रहे थी डॉन पूशता है कितने लोग थे वो कहता है बहुत सारे इन भी जो दो और लोग थे उन में से लड़की बहुत सारे डरी हुई थी और बाहर छाकने लगती है उसे दूर से बहुत सारे जॉंबीस की आवाजे अपनी तरफ आते हुए सुनाई दे रही थी तब ही एक जॉंबी अचानक से आकर सीदा उस लड़की पर हमला कर देती है इर्द किर्द भी बहुत सारे जॉंबीस आ गए थी और अंदर आने की भी कोशिश करते हैं एलिस उस बच्चे को बचा कर उपर की तर्फ जा रही थी डॉन भी उसके पीछे आता है वो एलिस को बहुत बार कहता है कि उस बच्चे को छोड़ दो एलिस हमें भागना है मगर वो डॉन की बात को नहीं सुनती उधर वो बढ़ा कपल बाहिर एक और घर में छुप गए थे मगर वो भी जॉंबीस से बच नहीं पाते जिसके बाद अब जिदर कमरे में एलिस बच्चे के साथ थी उधर भी बहुत सारे जॉंबीस आगे थे दूसरे कमरे में डॉन था वो एलिस को पुकारता है देखो इधर मेरी तरफ मेरे पास आओ मगर दर्मियान में इतने साथा जॉंबीस थे कि वो उनका मुकाबला नहीं कर पाती तब ये देखकर डॉन ने भी अपने दर्वाजे को बंद कर लिया था एलिस उसे बार बार आवाजें दे रही थी कहा परो डॉन मेरी मदद करो मगर डॉन उस साइट का दर्वाजा बंद करके दूसरे दर्वाजे से बाहर की तरफ भाग गया था उसके पीछे और भी बहुत से जॉम्बिस थे जो भूके उसकी तरफ भाग रहे थे हम एलिस को देखते हैं जिसकी आवास मदद के लिए आना अब बंद हो गई थी डॉन बहुत शिर्मिंदगी में रोता भाग रहा था कि उसने अपनी बीदी एलिस को छोड़ दिया उसकी मदद नहीं की आगे जाकर उसे तलाब में वो ही लड़का मिलता है जो इनके साथ घर में रह रहा था वो कश्टी को चिलाते हुए हड़ बढ़ा हाट में पानी में गिल जाता है उस लड़की को भी जॉम्बिस ने पकड़ लिया था और काट कर मार देते हैं डॉन अकेला ही बचा था जो उसकश्टी में बैठकर जा रहा था फिर आगे हमें कहानी एक महीने बाद की दिखाय जाती है जिसमें बताते हैं कि जॉम्बिस अब भूके रहने की वज़ा से आइस्ता आइस्ता खत्म हो रही हैं इस शहर में अब आर्मी फोर्स का कबजा था वो इस सारे मामले को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थी तब है हमें एक सार्चेंट डॉयल दिखाय जाता है जो के स्नाइपर निशाने बास की टीम में था उसे जैसे ही जॉम्बिस दिखे उसने उन्हें अपनी गन से निशाना लगा कर मारना था डॉन को भी आर्मी वालों ने बचाया हुआ था इस तरह छे महीने गुजर चुके थे अब जॉम्बिस भी बहुत कम कहीं कहीं पर थे इसी तर्मियान हमें एक डॉक्टर भी दिखाय जाती है जो इस वाइरस पर स्टेडी कर रही थी अब जो लोग दूसरे शहरों में फसे हुए थी उन्हें दुबारा से अपने घरों में लाने के लिए तो परिशान हो जाती है क्योंकि वो ये सूच रही थी कि आखिर कैसे इन बच्चा को संभाला जाएगा डॉक्टर अब डॉन के बेटे का टेस्ट करती है जिसमें वो देखती है उसकी आँखे दो कलर की थी यानि कि उसकी आँख का आदा रंग कुछ और आदा कुछ और था डॉक्टर उसे पूछती है क्यों तुम्हारी सैमली में किसी और की आँखे भी ऐसी है डॉन का बेटा कहता है हाँ मेरी मॉम की यानि कि एलिस की आँखों का रंग ऐसा था डॉन जब अपने बच्चों से मिलता है तो बहुत खुश था वो तरह सल अभी भी इस सेव जोन में रहकर आर्मी के साथ मिलकर काम कर रहा था इसलिए वो अपने बच्चों को उस जगा पर ली आता है जहां पर वो रह रहा था वो अपने बच्चों को उनकी मॉम, ऐलस के साथ हुए हादसे के बारे में भी बताता है रात के वक्त सोते हुए डॉन के बेटे को अपनी मॉम के सपने आ रहे थी उसे ऐसा लगता है कि शायद वो अपनी मॉम का चेहरा भूलता जा रहा है सुबा को जिब डॉन अपने काम पर चला जाता है तो उसके बच्चे चुपके से सीव जोन से निकल कर भाग गए थी और भागते भागते अपने घर पहुँच गए थी ताकि वो अपनी मॉम की कोई तस्वीर ले सके तब है आर्मी को भी इनके बारे में पता चल जाता है कि दो बच्चे सीव जोन से भाग गई है मगर तब तक वो दोनों अपने घर पर थी जहांपर डॉन की बेटे को अपने घर की उपर वाले इससे कुछ आवाज ने आ रही थी जब वो उपर जाकर देखता है तो उधर उसकी मॉम थी यानि की एलिस जिसको डॉन जॉम्बिस की दर्मियान में छोड़ कर चला गया था एलॉन का बेटा अपनी मॉम की गरे लग गया था तब उसे दर्द होता है दोनों बेहन भाई जब अपने घर से बाहर आती है तो देखते हैं आर्मी की फोच थी जो सेव जोन में दुबारा लेने आए थी वहाँ पर तीनों को कॉरंटाइन में रखा गया था एलिस को बांद कर लैब में रखा जाता है डॉक्टर उसका ब्लड टेस्ट करती है वो ये पता करना चाहती थी कि कहीं एलिस भी इन सॉंबी वाइरस से इंफेक्टिड तो नहीं तभी उन्हें पता चलता है कि एलिस इंफेक्टिड तो हुई थी मगर उसकी इम्यूनिटी इतनी पावरफूई इतनी ताकतवर थी कि उस पर जॉंबी वाइरस का असर नहीं हुआ इसलिए अभी तक वो जॉंबी भी नहीं बनी थी मगर उसके खून या फिर किसी भी वज़ा से दूसरे लोग उससे इंफेक्टिड हो सकते थी यानि कि अगर कोई भी इनसान उसके पास रहा तो वो जॉंबी बन जाएगा ये सारे बातें सुनकर डॉक्टर की आर्मी जनरल उसे मारने का फैसला करती है क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि एलिस सबके लिए खत्रा हो सकती है ताकि किसी और को एलिस की वज़ा से कोई नुकसान ना हूँ मगर डॉक्टर जनरल को समझाती है कि देखें एलिस की इम्यूनिटी उसकी जीन्स बहुत अलग है हम उसके खून से वैक्सीन बना सकते हैं अग जब इन सारी बातों का डॉन को पता चलता है कि उसकी बीवी एलिस जिन्दा है कि वो एलिस को छोड़ कर भागा था इसलिए वो सबसे पहले एलिस के पास जाता है और रोकर उसे माफी मांगता है अब जैसे ही वो उसकी थोड़ा और करीब जाता है एक दम से चीखता तड़पता है और एक दम से जॉंबी में बदल गया था एलिस उसकी ऐसी हालत देकर मदद के लिए चिलना दी है मगर अब वो उसे भी बहुत ही खतरनाग तरीके से नोच कर मार देता है फिर इसकी बाहर जाकर आर्मी के लोगों पर हमला करता है डॉक्टर डॉन के बच्चों को लेकर सीव जोन की तरफ भाग दी है मगर डॉन सीव जोन की तरफ पिया गया था और लोगों की चीखों पुकार सुनकर उस तरफ की दरवाजे को तोड़ने लगता है डॉन का बेटा उसे बेकर भागता है एक एसी वेंट में जाकर छुप गया था नीचे से लोगों की चीखों पुकार की आवाजे आ रही थी डॉन उन्हें काट कर जॉंबी बना रहा था फिरा कि जॉंबी बनने वाले लोग दूसरे लोगों को जॉंबी बना रही थी हर चकाँ पर हल चल थी सबी अपनी जान बचा कर यहां से भागना चाते थे तब ही स्नाइपर्स को भी अलर्ट किया जाता है मगर उन्हें ये समझने में बहुत मुश्किल हो रही थी कि कौन जॉम्बी है और कौन नहीं तब ही उन सबी को ये ओर्डर दिया जाता है कि सब को मार दें ये बात सुनकर उसी स्नाइपर्स डाइल को जो हमने कहानी के शुरू में देखा उसे काफी अजीब लगता है क्योंकि उसे लोगों को बचाना था उनकी मदद करनी थी ना कि उन्हें मारना था वो देखता है कि डॉन के बेटे के आगे एक जॉम्बी आता है जिसे वो शूट करके मार देता है मगर उसमें डॉन के बेटे को नहीं मारा था इसलिए वो अपने इस ड्यूटी को छोड़ देता है डॉन के बेटे को एक आदमी अपने साथ कमरे में ले आया था जहाँ पर बहुत अंदेरा था जो सब को यहाँ से चलने का कहता है क्योंकि यहाँ पर रुकना खत्रे से खाली नहीं था वो जब सब यहाँ से जाने लगते हैं तो इन पर भी आर्मी फाइरिंग कर देती है जिसमें बुरी औरत मर गई थी डायल के साथ डॉक्टर और डॉन के बच्चे थी तभी डायल को उसके एक दोस्त का फोन आता है जो कि आर्मी में था जिसके पास हेलिकॉप्टर था वो कहता है देखो कुछ वक्त में सारे शेर को बॉम से उड़ाने का ओर्डर दिया गया है तुमें मैं जिस जगा की लोकेशन भेच रहा हूँ वहाँ पर आकर मुझसे मिलो मैं तुमें बचाता हूँ अब ये सबी एक टैनल की रास्ते से वहाँ से बाहर आते हैं तभी उतर बहुत बड़ा धमाका हुआ था आर्मी ने सेव जोन में जितने भी जॉम्बिस या बचे हुई इनसान थी सबी को दमाके से उडा दिया था डाइल डॉक्टर और बच्चा को लेकर भागता है ये सबी उसके दोस्त के बताई हुई जगा पर आ गए थे तबे डाइल का दोस्त भी हेलिकॉप्टर लेकर आ जाता है वो डाइल को बताता है कि तुम्हारे पीछे कुछ बचे हुए ज़ॉम्बिस आ रही है ये सुनकर डाइल बच्चों और डॉक्टर को छुपने का कहता है उसका दोस्त इतने सारे लोगों को देखकर कहता है देखो डाइल मुझे सिर्फ तुम्हें लेने का कहा गया है अगर मैं किसी भी बचे हुए सिवेलियन शेहरी को बचा कर ले गया तो आरमी वाले मुझे भी मार देंगे लेकिन डाइल अकेला उसके साथ नहीं जाता वो सब की मदद करना चाहता था इसलिए वो अकेला ही उसे वहां से बेच देता है तब इनके पीछे बहुत से जॉंबिस पढ़ गए थी ये भाग कर शेहर की तरफ आते हैं शेहर में आरमी ने जॉंबिस को मारने के लिए सेहरी ली गैस छोड़ी हुई थी जिस पचा से वहां पर आम इनसान सास नहीं ले सकता था उसे बचने के लिए ये एक गाड़ी में जाकर छुप जाते हैं अब सारे जॉंबिस उनकी गाड़ी के आसपास आकर इन पर हमला कर रहे थी मगर गैस की वज़ा से वो जॉंबिस वहीं पर मर जाते हैं पीचे आर्मी के लोग भी थी जो सब को यहां पर खत्म करने आ रहे थी डाइल और डॉक्टर की गाड़ी स्टार्ट होने का नाम नहीं ले रही थी तब यदाइल गाड़ी से बाहर निकलता है और गाड़ी को धक्का लगाने लगता है मगर वो आर्मी के नजरों में आ गया था आर्मी वाले उसे भी इंसेक्टिर समझ कर मार देते हैं डॉक्टर बच्चों को बचा कर गाड़ी चला कर टनल तक पहुँच गई थी मगर वहां पर आकर उन्हें डॉन का जॉम्बी दिखता है उसने यहाँ पर डॉक्टर को भी मार दिया था इसे बीच डॉन की बेटा बेटी भी अलग हो जाती है डॉन ने अपनी ही बेटी पर हमला कर दिया था मगर उसके बेटे के अंदर भी एरिस की तरह ही ताकत थी जिस वज़ा से वो भी जॉम्बी में नहीं बदलता तब ही डॉन की बेटी आकर गन से अपने ही डैट को मार देती है और बहुत रोती है ये दोनों बेहन भाई स्टेटियम में बहुच गए थे जहां पर वो ही डाइल का दोस्त आता है जिसके पास हेलिकॉप्टर था वो उन बच्चों को देखकर सोचता है कि उसे इने बचाना चाहिए या नहीं बचाना चाहिए शायद वो इंग्फेक्टिट ना हूँ मगर फिर भी वो ने बचा लेता है और अपनी हेलिकॉप्टर में ब्रिटन शहर से बाहर ले गया था हमें शहर का नजारा दिखाया जाता है फिर हम अटा इस दिन के बाद देखते हैं जहां पर बचे हुई जॉम्बी एक टनल की रास्ते से पैरिस शहर में पहुँच गए थी